Hello guys, welcome back to another video. So जैसा कि आपको पता है RRB group D की answer key आ गई है और आपने अभी तक अपना स्कोर कार्ड चेक कर लिया होगा। सो, जितना आपने अटेम्प्ट किया होगा आई होप आपके उतने नहीं आए होंगे। अगर सत्तर आपने अटेम्प्ट किया होगा तो मेरे हिसाब से अगर बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेसी आपने की होगी तो साठ आए होंगे, इससे ऊपर तो मेरे हिसाब से नहीं आए होंगे। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जिन्होंने नाइन्टी, एट्टी अटैम्प्ट करके आए थे, अब उनके लगभग पचास, किसी के साठ इतने मार्क्स आ रहे हैं। किसी किसी ने तो बहुत ही ज़्यादा नाइन्टी करके आए थे, चालीस, थर्टी फाइव, तो उनका तो केस अलग है। जो सीरियस स्टूडेंट थे उनके लगभग पैंतालीस, पचास, पचपन इनके लगभग आ रहे हैं। और ये क्यों हुआ है? क्योंकि जो एग्ज़ाम था आपको पता है इस बार एग्ज़ाम की डिफ़िकल्टी लेवल, साइंस के सारे क्वेश्चन कंसेप्चुअल लेवल के ही पूछे गए थे और जिसने भी थोड़ा बहुत गैस करके तुक्का लगाने की कोशिश की उनका वो बिल्कुल ही गलत हो गया। तो साइंस का इस बार जो पेपर था डिफ़िकल्टी लेवल बहुत ही ज़्यादा मॉडरेट टू टफ था और किसी भी शिफ्ट में ऐसा नहीं आया कि इजी आया हो। ऐसे ही अगर रीजनिंग की बात करें, रीजनिंग में भी ऐसा ही था, क्वेश्चन लेंथी थे, पढ़ने में टाइम लग रहा था, इसलिए स्टूडेंट ने बहुत जल्दबाजी से उसे अटेम्प्ट किया और उनका निगेटिव हो गया। तो इसमें लगभग आप देखते होंगे हर एक वीडियो के नीचे cut off में क्या क्या है। बहुत ही कम ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके सत्तर प्लस, साठ प्लस हैं। जो ज़्यादातर स्टूडेंट हैं उनका पैंतालीस से पचपन के बीच में ही स्कोर कार्ड है, चाहे वो किसी कैटेगरी के हों, कोई भी जोन हो उनका। और जिसका आपको पता है ये कितने दिन एग्ज़ाम चला है, इसमें कुछ पेपर डिफ़िकल्ट भी आए हैं, कुछ मॉडरेट भी आए हैं, कुछ इजी भी आए हैं। तो जिनका डिफ़िकल्ट पेपर आया है उनमें अटेम्प्ट कम होंगे, क्वेश्चन में डिफ़िकल्टी ज़्यादा होगी और उसमें जो गलती होने के चांसेस होते हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा होते हैं। तो इन्हें ये बेनिफिट मिलेगा, जो परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन होगा इसमें उन्हें डेफिनेटली बेनिफिट मिलेगा। कुछ लोग कहते हैं कि इस नॉर्मलाइजेशन में जो परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन होता है इसमें आपके मार्क्स नहीं बढ़ते हैं, लेकिन मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखाऊंगा। जो दो हज़ार इक्कीस में पीईटी का एग्ज़ाम हुआ था, आपको पता है यूपी पैट का एग्ज़ाम होता है, उसमें परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन का ही यूज़ किया गया था। तो उसमें आपको मैं दिखाऊंगा कि कितने मार्क्स उसमें बढ़ते हैं परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन में। सो, अगर परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन की बात करें तो इसमें अगर सपोज़ तीन शिफ्टें तीन शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ और जो टॉपर स्टूडेंट हैं टॉपर स्टूडेंट के पहले शिफ्ट में ये टॉपर स्टूडेंट है, इसके पैंसठ आए। सेकंड शिफ्ट में टॉपर स्टूडेंट के अस्सी आ गए क्योंकि ये थोड़ा आसान शिफ्ट था। थर्ड शिफ्ट उससे भी आसान था तो टॉपर स्टूडेंट के नब्बे आ गए। ये शिफ्ट वाइज है, मैंने आपको बताया। तो पैंसठ, अस्सी, नब्बे, इनमें डिफरेंस देख सकते हो। पैंसठ से नब्बे कितने मार्क्स का डिफरेंस है? पच्चीस मार्क्स का डिफरेंस है, ठीक है। ऐसे ही पैंसठ से अस्सी में पंद्रह का है, अस्सी से नब्बे में दस का है। तो इतना डिफरेंस देख सकते हो। पहले और तीसरे में पच्चीस का, पहले दूसरे में पंद्रह का और दूसरे तीसरे में दस नंबर का। इन सभी को सौ मान लिया जाता है। मतलब पैंसठ वाले का भी सौ परसेंट हो गया, अस्सी वाला भी सौ परसेंट हो गया, नब्बे वाला भी सौ परसेंट हो गया। तो आप देख सकते हो कि मार्क्स का तो डिफरेंस है। सपोज अगर आपके चालीस नंबर अभी आ रहे हैं, ठीक है, और किसी के पिछहत्तर आ रहे हैं, ठीक है, तो इनका डिफ़िकल्टी लेवल तो बराबर किया जाएगा, यानी कि दोनों को सौ परसेंटाइल मान लिया जाएगा। चालीस वाले को भी सौ वाले को भी परसेंटाइल में सौ सौ मान लिया जाएगा। तो ज़्यादा बेनिफिट किसे हुआ? चालीस वाले को हुआ, ठीक है, पिछहत्तर वाले को कम बेनिफिट हुआ। तो इस तरह इसका नॉर्मलाइजेशन होता है। तो अगर किसी के अभी भी चालीस पैंतालीस, ठीक है, मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है, और उसका जो एग्ज़ाम था डिफ़िकल्टी लेवल बहुत ही हार्ड आया है, तो उसकी उम्मीद है कि साठ से जो परसेंटाइल बनेगा साठ से सत्तर से ऊपर चला जाएगा और उसके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। बाकी अभी किसी को नहीं पता है बिल्कुल एग्जैक्टली कि किसका पेपर हार्ड आया है, किसका इजी आया है, लेकिन मैंने आपको बता दिया कि परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन कैसे होता है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो 2021 में पीईटी का एग्ज़ाम हुआ था उसमें नॉर्मलाइजेशन कैसे हुआ था। बाकी आपके जितने भी मार्क्स आ रहे हैं, अभी रो मार्क्स जितने भी आ रहे हैं, निगेटिव को हटा के चाहे आप किसी भी जोन के हों, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना और बिल्कुल सही कमेंट करना ताकि एक अच्छा सा डेटा मिल सके और सभी स्टूडेंट को आइडिया लग सके कि रियल डेटा क्या है, किसके कितने मार्क्स आ रहे हैं। क्योंकि आपको पता है डिफ़िकल्टी लेवल ज़्यादा तो, तो स्टूडेंट बहुत ही ज़्यादा डीमोटिवेट हो रहे हैं, ठीक है। आई होप तो उन्हें थोड़ा सा इसमें आइडिया मिल सके कि रियल डेटा क्या है। अब बात करते हैं मार्क्स। सो यहाँ पर आप देख सकते हो ये preliminary preliminary eligibility test PET का एग्ज़ाम था 2021 का। यहाँ पर कैंडिडेट एब्सोल्यूट स्कोर है, कैंडिडेट नॉर्मलाइज स्कोर है और थर्ड पे देख सकते हो कैंडिडेट परसेंटाइल स्कोर कार्ड है। तो ऐसा ही आपका तीन में रो में ये आपका स्कोर कार्ड आएगा जब ग्रुप डी का आएगा। सो यहाँ पर देख सकते हो जो स्टूडेंट था उसका जो बिल्कुल रो मार्क्स थे वो 69.75 थे, 70 मान सकते हो आप। और जो इसका नॉर्मलाइज हो गया, एक नंबर इसमें कम हो गया, 69 हो गया। और जो परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन हुआ उसमें इसके 92.01 हो गए। कितने हो गए? 92.01। कितने से? 70 से 92.0 हो गए। तो कितने मार्क्स का डिफरेंस आया आप देख सकते हो, 22 मार्क्स का डिफरेंस आया। तो ऐसा परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन में भी होता है। आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई हो। बाकी अगर आपके 45 भी आ रहे हैं और जनरल कैटेगरी के हो तो अभी होप ना छोड़ना। अगर आपका हार्ड शिफ्ट आया है तो, और आपने अच्छी तैयारी की थी तो उम्मीद रहती है कि परसेंटाइल बेस में आपके मार्क्स बढ़ जाएं। बाकी जो एवरेज है, एवरेज कट ऑफ की बात करें तो अगर आपके तिरपन से पचपन मार्क्स भी आ रहे हैं, मैं एवरेज बता रहा हूँ, तो इतने में आप अपनी तैयारी ज़रूर करना। जो इसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा जिसमें 1000 मीटर की रेस होगी चार मिनट पंद्रह सेकंड में, इसे आप ज़रूर कोशिश करना कि अभी से आप इसे प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दें। कुछ जोन की इससे ज़्यादा भी जा सकती है, अगर इजी शिफ्ट आया उस जोन में, ठीक है, तो लगता है बासठ भी जा सकती है, पैंसठ भी जा सकती है। लेकिन मैंने एक एवरेज माना है कि लगभग जो cut off है वो चौवन के आसपास रहेगा, इससे कम भी जाएगा जिसका डिफ़िकल्टी ज़्यादा आई है। मैं जनरल की बात कर रहा हूँ यहाँ, इससे कम भी cut off जाएगा और इससे ज़्यादा भी जाएगा। जिसका इजी शिफ्ट आया इससे ज़्यादा जाएगा, जिसका डिफ़िकल्ट आया इससे कम जाएगा, ठीक है। बाकी अगर कैटेगरी में बेनिफिट देखें तो उनका और भी कम जाएगा, पैंतालीस हो जाएगा। सो ऐसा कुछ cut off बनेगा। सो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you guys.